नमस्कार दोस्तों, Darbhanga Rocks में आपका स्वागत है। निर्मली तक ट्रैक पैकिंग मशीन पहुंच गई है और अब बारी है घोघरडीहा की। जी हाँ दोस्तों, आज आपको ghoghardiha स्टेशन की ग्राउंड रिपोर्ट दिखाएंगे, जो मिशन पूर्वोत्तर का सबसे अहम स्टेशन होने जा रहा है। और यहाँ पर देखिए, ये स्टेशन का जो है फ्लोर, वो उसका काम चल रहा है। और हमारे सहयोगी चैनल jhanjharpur rocks के मुकुंद ठाकुर ने साइकिल से स्टेशन की यात्रा की और ये ग्राउंड रिपोर्ट हम तक पहुंचाया, हमें शेयर किया। तो ये देखिए, ये स्टेशन का जो है मेन प्लेटफॉर्म जो नंबर एक है और ये भवन है और ये शेड है और नीचे जो है फ्लोरिंग का काम चल रहा है। यहाँ पर टाइल्स ला करके रख दिए गए हैं और वो भी टाइल्स हम आपको दिखाएंगे। तो फिलहाल यहाँ का नज़ारा देख लीजिए कि किस तरह से यहाँ पर इंजन को लाने की तैयारी की जा रही है। ये टाइल्स है और ये टाइल्स को रखा गया है यहाँ पर मुख्य भवन के सामने और इस तरह से अब फ्लोरिंग का काम हो रहा है, जो है ईंट को बिछा करके, और अब ढलाई का यहाँ पर काम काम शुरू किया जाएगा। और साथ के साथ जो प्लेटफॉर्म नंबर एक पर बीच-बीच में कहीं-कहीं पर जो ट्रैक छूटा हुआ था उसको भी कंप्लीट किया जा रहा है। और जो अंडरपास के कारण या और किसी वजह से जो है वो काम में डिले हुआ, तो अब ये ट्रैक को दुरुस्त किया जा रहा है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर इंजन को लाने की तैयारी हो रही है। और यहाँ से पाँच किलोमीटर पहले निर्मली तक ट्रेन आ चुकी है और सिर्फ आ, कुछ किलोमीटर दूर ही इंजन है, ट्रेन है। इसलिए सारी चीज़ों को ठीक करके, लिंक करके इसको उम्मीद है कि इसी महीने यहाँ पर इंजन लाने की तैयारी है और इस महीने के अंत तक हो सकता है कि इंजन आ जाए यहाँ पर। तो ये तैयारी है, दो से पाँच दिन का आ, हमें लगता है इतना समय लग जाएगा, आ, क्योंकि जो काम है वो अंतिम स्टेज में है और धुआंधार काम हो रहा है इंजन को लाने के लिए। यहाँ पर स्टेशन को बिल्कुल तैयार किया जा रहा है और जो ग्राउंड वर्क है, सिविल वर्क, वो काम किया जा रहा है। और देखिए अंडरपास भी चालू कर दिया गया है। और मेन समस्या यहाँ घोघरडीहा में अंडरपास की ही थी कि अंडरपास चालू नहीं हो रहा था, इस वजह से ट्रैक को जो है वो बिछाया नहीं जा सका था। लेकिन अब वो समस्या दूर कर लिया गया है। और जो भी यहाँ पर बीच-बीच में जो कंटिन्यू नहीं था या लिंक नहीं था ट्रैक, उसको अब लिंक करके जो है यहाँ पर देखिए किस तरह से लिंक करके अब इसको जो है वो चालू किया जा रहा है ताकि इंजन को यहाँ तक लाया जा सके और जो भी अड़चन है उसको दूर किया। देखिए यहाँ पर सोइलिंग का काम और फ्लोरिंग का काम शुरू कर दिया गया है और मिट्टी कहीं-कहीं पर मिट्टी भराई बाकी है तो वहाँ पर भी काम धुआंधार तरीके से चल रहा है। तो ये प्लेटफॉर्म नंबर एक, दो, दूसरे पर भी स्लीपर लगाया जा रहा है और पहले पर ट्रैक और स्लीपर दोनों दिखाई दे रहा है। तो अब ये बिछाने का, ट्रैक को बिछाने का काम हो रहा है और ट्रैक को बिछाने के जो भी बचा हुआ था काम उसको कंप्लीट किया जा रहा है। और चूँकि ये बहुत हाइट पर है ये स्टेशन, इसलिए यहाँ पर जो भराई का काम है वो बहुत बहुत चुनौती वाला है। यहाँ पर देखिए ईंट वगैरह भी ला के रख दिए गए हैं और जो फ्लोरिंग का काम है वो किया जा रहा है। तो इस तरीके से जो है घोघरडीहा में बस चंद दिनों की बात है जब यहाँ पर आपको ट्रेन की सीटी सुनाई देगी। और आपको बता दें कि हालांकि घोघरडीहा के बाद जो भूतहा पुल है वहाँ पर अभी भी अप्रोच का काम बचा हुआ है। और जो घोघरडीहा से आगे चिकना की तरफ वो ये समस्या यहाँ पर इसलिए आ रही है क्योंकि यहाँ पर रिटेनिंग वॉल जो है वो बनाना है पुल को बचाने के लिए, जो उसका काम चल रहा है। तो इस तरीके से आपने देखा ये स्थिति है। अब आपको प्लेटफॉर्म के पूर्वी दिशा में, पश्चिमी दिशा में माफ़ कीजिएगा, वो दिखाते हैं कि जिस तरफ मिट्टी भराई का काम जो है कम से कम पंद्रह से बीस फीट था, वहाँ पर भी मिट्टी भराई का काम हो रहा है। और जहाँ जहाँ पर गड्ढा था बहुत ज़्यादा, उसको ऊंचा करके प्लेटफॉर्म के लेवल तक लाया जा रहा है। तो ये आखिरी स्टेज में काम है। यहाँ पर सिर्फ अब ट्रैक को बिछाना है और जहाँ जहाँ पर स्लीपर नहीं है वहाँ पर स्लीपर बिछाना है। तो दोनों जगह पर काम हो रहा है। और आपको ये बता दें कि ये इस तरफ घोघरडीहा के जो नंबर एक है वहाँ पर जो दीवार खड़ी की जा रही है, दीवार ढलाई वाली दीवार, ताकि मिट्टी को सेव रखा जा जा सके और जो गहराई है उसमें जो मिट्टी भराई हो रही है उसको जो है उसको वो इंटैक्ट रखा जा सके, क्योंकि ये रिटेनिंग वॉल ज़रूरी है दोस्तों। बहुत ऊंचाई है, कम से कम पंद्रह से बीस फीट की ऊंचाई है। इस वजह से ये जितनी भी मिट्टी आपको दिखाई दे रही है नया नई भराई है और नई भराई में समय लगता है भरने में और धंसने में जो है वो धंस सकता है। इसलिए ये ज़रूरी है कि यहाँ पर एक ढलाई वाली दीवार जो है वो खड़ी हो और रिटेनिंग वॉल एक हो, हो तो पुल हो या फिर प्लेटफॉर्म हो, उस पर मिट्टी भराई को बचाने के लिए इस तरह से काम किया जा रहा है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और jhanjharpur rocks को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। हम लिंक में हम इनका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल रहे हैं। शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए, धन्यवाद।